प्यारे मित्रों नमस्कार अभी आई फिलू का दोर चल रहा है आई फिलू में आखे लाल हो जाती है आखों में कच्रा जाता है आखों में जलन होती है आखे सुच जाती है मैं मानमरोड़ा आपके सामने एक सरल और सस्ता और बिना किसी नुक्सान दायक एक उप्चार बता रहा हूं ये एक ट्यूब दो रुपए की किसी भी पानवाले क्या मिल जाएगी ये काने के चूने की ट्यूब है आप एक ट्यूब लियाएए इस ट्यूब में से चूना थोड़ा ब्लेट में डाली है बिल्कुल थोड़ा डाली है ज्यादा की आफशक्ता नहीं है और दो तिन भून इसमें पानी टपकाईए ये हलका नरम हो जाएगा पतला पतला हो जाएगा और उसके बाद आपको इस ट्यूने को अपनी दोनों साइड की कनपटी पे इस तरह लगाना है दोनों साइड की कनपटी पे आप लगाईए अच्छ तरह लगा लीजिए और इसके बाद यहां भून के उपर लगा दीजिए रात के टाइम आप लगा लीजिए इसको और हलका सा यहां भी लगा दीजिए आप रात को आप लगाईए सुबह आप देखेंगे कि आपका आई फुल्यू बिल्कुल गायब हो गया है और बिल्कुल भी नहीं हुआ तो भी मानलो आप रुपे में 90 पैसे गायब हो जाएगा दुबारा एक बार और लगा लीजिए आप की आखें बिल्कुल एकदम ठीक हो जाएगी कहीं कोई दवा डालने के आशकता नहीं है यह दो रुपे की एक ट्यूप कम से कम 20 मरीजों को ठीक कर सकती है इसका कोई साइड एफेक्ट नहीं है मैंने हजारों आजमियों पर यह अजमाया है और बरसों से अजमता आ रहा हूं और जिनके भी लगाया है आदमी क उनको हाथ जोड़के नमन कीजिए मैं आपके नाम से यह दवा लगा रहा हूं आप महरबानी करके मेरी आखें ठीक करिए रात को आप लगाएंगे सुबह आपके आखें बिल्कुल ठीक हो जाएगी यह बिमारी एक दूसरे की आँख मिलने के उपर दूर से मिलने नजर मि पर भी आपस में संक्रमित हो जाती है इसलिए इससे कोई घबराने की आपशकता नहीं है नहीं कोई काला चस्मा लगाने की जरुत ही है और यह लगा कि आप देखिए आप खुद भी लगाईए लोगों को भी बताईए और जिनको भी आप बताएंगे वह आपको दूआ द दूआ ही बताईए धन्यवार